दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा फूलगोभी की एक ऐसी वैरायटी के बारे में जो कि आज तक की सभी वैरायटियों में से सबसे अलग और सबसे दमदार वैरायटी है और सबसे मतलब टॉप वैरायटी है। और इस वैरायटी की सबसे खास बात यह है कि आप इसको अगस्त माह से लेकर और नवंबर माह तक कभी भी आप इसका नर्सरी डाल सकते हो, कभी भी आप इसको लगा सकते हो। यानी लगातार तीन महीने तक चलने वाली वैरायटी है। बार बार आपको अलग अलग वैरायटियाँ खरीदने की ज़रूरत नहीं है। इसी एक वैरायटी को आप अगस्त से लेकर नवंबर तक आप इसको लगा सकते हो। और इस वैरायटी का जो रिजल्ट है वो बाकी सभी वैरायटियों में से सबसे अलग और सबसे दमदार रिजल्ट है। उत्पादन के मामले में भी सबसे अलग है, सबसे अच्छा उत्पादन है और जो इसका फूल की क्वालिटी है वो तो काफ़ी शानदार और काफ़ी दमदार वैरायटी है। प्योर वाइट कलर का आपको इसमें फूल मिल जाता है, गुद्देदार यानी एकदम बंधा हुआ फूल आपको इसके अंदर मिल जाता है, ताकि आपको जो मार्केट वैल्यू है अपने प्रोडक्शन की वो काफ़ी शानदार इसमें मिल जाती है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं, कौन सी वैरायटी है, कौन सी कंपनी की है और कौन सी खास बातें हैं इस वैरायटी के अंदर जो और वैरायटियों से इसको अलग करती हैं। तो आज का वीडियो आपको कंप्लीट देखना है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर देना ताकि समय समय पर आपको खेतीबाड़ी से रिलेटेड वीडियोज मिलते रहें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरेश और आप देख रहे हैं Khet kisan jhunjhunu.
तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ सेमिनस कंपनी की फोर्टिजा वैरायटी की।
काफ़ी किसान भाई जो सालों से फूलगोभी की खेती करते आ रहे हैं और जिनको फूलगोभी की वैरायटियों का अनुभव है वो सभी किसान भाई इस वैरायटी का सिलेक्शन करते हैं। और जिस किसान ने इस वैरायटी को एक बार लगा लिया वो बार-बार इस वैरायटी को ज़रूर लगाता है, क्योंकि इसका रिजल्ट ही कुछ ऐसा है। बहुत शानदार रिजल्ट आपको इसमें मिल जाता है। फूल की जो गुणवत्ता है वो इसकी सबसे खास है, यानी इसका जो फूल होता है, इसका जो वज़न होता है वो आपको एक के जी से लेकर और डेढ़ के जी तक जो है इसके फूल का आपको वज़न मिल जाता है। यानी वज़न तो आपको एवरेज जो बाकी वैरायटियों का मिलता है उतना ही मिलता है और मार्केट वैल्यू भी इतने वज़न वाले फूल की ही मिलती है। यानी सवा या डेढ़ के जी से ऊपर का जो फूल होता है मार्केट में उसकी ज़्यादा वैल्यू नहीं होती है। प्रोडक्शन भले ही आपका उससे ज़्यादा चला जाए लेकिन मार्केट वैल्यू और मार्केट डिमांड उस फूल की नहीं होती है। तो एवरेज फूल आपको डेढ़ के जी तक का या सवा के जी तक का आपको इसमें मिल जाता है, लेकिन फूल की जो मतलब क्वालिटी है वो काफ़ी शानदार होती है इसकी। यानी आपको इसका जो फूल है वो एकदम बंधा हुआ गुंबद आकार का फूल मिलता है और प्योर वाइट कलर का फूल मिल जाता है। वाइट कलर का आपको इसलिए मिल जाता है कि जब तक आप इसके फूल की Harvesting नहीं करते हो, जब तक Harvesting के लायक नहीं होता है, तब तक इसका जो फूल होता है वो पूरी तरह से पत्तों के अंदर कवर रहता है। बाकी और भी कुछ वैरायटियाँ मैंने आपको बताई थी, और भी ऐसी वैरायटियाँ हैं जिनका फूल ढका हुआ होता है पत्तों से और पत्तों से ढका हुआ फूल ही वाइट रहता है, लेकिन इसका जो फूल है वो ज़्यादा कवर रहता है बाकी वैरायटियों से, यानी पूरी तरह से पत्तों के अंदर ये कवर्ड रहता है।
ताकि आप अगर एक दिन लेट भी हो जाते हो तो आपका जो फूल है वो पूरी तरह से ख़राब नहीं होता है और जब तक पत्तों के अंदर फूल रहता है वो प्योर वाइट ही रहता है। पत्तों से बाहर निकलने के बाद में आपका जो फूल है वो थोड़ा क्रीमी वाइट हो जाता है, लेकिन इसकी जो क्वालिटी है वो आपको प्योर वाइट मिलती है। तो इसके जो फूल का जो डिमांड है वो इसलिए काफ़ी बढ़ जाता है। तो आपकी ये जो वैरायटी है वो करीब सत्तर से अस्सी दिन में जो है आपकी वैरायटी Harvesting के लायक हो जाती है और बाकी आपके जो Harvesting का जो समय होता है वो थोड़ा टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है कि क्लाइमेट कैसा है, मौसम कैसा है। थोड़ा आप जल्दी लगा देते हो तो थोड़ा जल्दी तैयार हो जाती है और जैसे ठंड पड़नी शुरू हो जाती है तो थोड़ा समय ले लेती है फूल गोभी। तो ये थोड़ा पाँच दस दिन थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। सत्तर से अस्सी दिन में ये वैरायटी जो आपकी तैयार हो जाती है। और दूसरी सबसे खास बात यह है कि हर क्लाइमेट में आप इसको लगा सकते हैं, मतलब कि आप इसको जो है इंडिया के किसी भी कोने में लगा सकते हैं, यानी बाकी वैरायटियों से ये भी इसको अलग करती है थोड़ा सा कि इंडिया में इस वैरायटी को आप कहीं भी लगा सकते हो। तो इस वैरायटी का प्लांटेशन करते समय लाइन से लाइन की दूरी आपको 45 सेंटीमीटर रखनी है और प्लांट से प्लांट की दूरी आपको करीब 30 सेंटीमीटर तक रखनी है। इस तरह से आपको इसका प्लांटेशन करना है और नर्सरी डालने के बाद में आपकी ये जो वैरायटी है प्लांटेशन के लायक करीब पच्चीस दिन में हो जाती है। पच्चीस दिन में आप इसका प्लांटेशन कर सकते हैं और उसके बाद में करीब सत्तर से पिचहत्तर या अस्सी दिन में मैक्सिमम आपकी ये जो वैरायटी है पककर तैयार हो जाती है, यानी आप इसकी कटाई उस वक्त कर सकते हैं। तो काफ़ी किसान भाई इस वैरायटी का सिलेक्शन कर रहे हैं, काफ़ी मज़ेदार और काफ़ी शानदार वैरायटी है। अगर आप अगस्त माह में फूल गोभी की खेती करने की सोच रहे हैं तो आप अभी इसका सही समय है। अगस्त में आप कभी भी जो है इसकी नर्सरी डाल सकते हो और उसके बाद दोस्तों सितंबर से लेकर नवंबर तक जो है कभी भी आप इस वैरायटी का सिलेक्शन कर सकते हैं। तो अगर आप अभी फूल गोभी की खेती करने की सोच रहे हैं और किसी अच्छी वैरायटी की तलाश कर रहे हैं तो सेमिनस की फोर्टिजा वैरायटी का सिलेक्शन कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा और काफ़ी शानदार रिजल्ट इससे आपको मिल जाता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आपको सेमिनस की फोर्टिजा वैरायटी है जो कि काफ़ी शानदार वैरायटी है, इसके बारे में कंप्लीट जानकारी देने की कोशिश की है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।